Hello dear students, welcome back to my channel Physics SPC. A body dropped from height h reaches the ground with speed 1.2 root gh. Calculate the work done by air friction. तो एक डायग्राम बना लेते हैं कि मान लो ये ग्राउंड है और यहाँ से एक बॉडी ड्रॉप की जा रही है, तो इनिशियल स्पीड इसकी जीरो होगी और एच हाइट से ड्रॉप की गई है ये, और ये इसका ग्राउंड है। जब ये बॉडी ग्राउंड पे पहुँचती है तो इसकी आपको वेलोसिटी यहाँ पे गिवन है v is equal to one point two root G H, क्योंकि यहाँ पे एयर फ्रिक्शन भी है, ग्रेविटी नहीं ओनली। अगर आप ग्रेविटी ग्रेविटी होती तो यहाँ पे जो वेलोसिटी आती वो रूट टू जी एच आती, लेकिन यहाँ एयर फ्रिक्शन भी है साथ में, है ना, उसकी वजह से इसकी वेलोसिटी कुछ कम हो गई है, है ना। तो <clears throat> work done by air friction पूछ रहा है, तो यहाँ पे दो फोर्स इन्वॉल्व हैं, एक तो work done by gravitational force, weight and air friction. तो according to work energy theorem, according to work energy theorem, work done by all forces, work done by all <coughs> sorry forces is equal to change in kinetic energy. और यहाँ पे दो फोर्स इन्वॉल्व हैं, एक work done by gravitational force plus W air friction बराबर change in kinetic energy. Since जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कंजर्वेटिव फोर्स है, इसीलिए work done by gravitational force is equal to change in gravitational potential energy. तो ये यहाँ लिख दें तो माइनस के delta U plus work done by air friction बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो work done by air friction is equal to change in kinetic energy plus change in potential energy. Final minus initial plus U final minus U initial, और work done by air friction हमसे पूछ रहा है। तो इसे कैसे लिखते हैं, फाइनल प्लस फाइनल फाइनल लिख लो और ये इनिशियल और इनिशियल लिख लो, कॉमन लिखे नहीं। तो ये तो हमसे पूछ रहा है और डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, work done by gravitational force direct निकाल लो आप, लेकिन मैंने ऐसे कर दिया। चलो ठीक, कैसे भी कर लो। काइनेटिक एनर्जी फाइनल लिखें तो देखो ये फाइनल काइनेटिक एनर्जी है, तो कितनी, half M one point two root G H इस पूरे का होल स्क्वायर प्लस इसी को रेफरेंस लेवल माने, ग्रेविटेशनल रेफरेंस लेवल, यहीं से हाइट मेजर कर रहे हैं और यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो मान रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे फाइनल पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो गई। माइनस इनिशियल लिखें, काइनेटिक एनर्जी जीरो है क्योंकि स्पीड जीरो है और एच हाइट पर है ये, और इसका मास एम है, तो plus M G capital H, initial gravitational potential energy M G H. अब इसे सॉल्व कर लो, हाफ एम और इसका होल स्क्वायर कर दें तो one point four four G H और इस माइनस से ये माइनस हो जाएगा, इसलिए एम जी कैपिटल एच, और इसको इससे इकट्ठाएं तो माइनस के पहले टू से डिवाइड कर लें, seven two M G H minus M G H, इसमें से इसे सेपरेट कर दें तो माइनस के point two eight M G H. ये work done by air friction आया है, तो इसमें फ्रिक्शन फोर्स लगेगा ऊपर और मूव वो नीचे कर रहा है, इसीलिए ये work done against the air friction है, इसीलिए नेगेटिव साइन आ रहा है। ये इसका आंसर हो गया। पढ़ते रहिए और खुश रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.